हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आई जाने किसान कर्ज माफी पर आया है नया अपडेट और किसानों की शंकाओं का हुआ समाधान जानते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से। समय पर ऋण अदा करने वाले किसानों का बैंक ने किया सम्मान। 28 सितंबर 2019 का अपडेट। ग्राम पंचायत खड़ला के पंचायत भवन प्रांगण में किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया था। बैतूल जिले से खबर है, समय पर ऋण अदा करने वाले किसानों का सम्मान किया गया और यहीं पर किसानों को समझाया गया। किसानों की शंका का किया गया समाधान। किसान सम्मेलन में बैंक के अधिकारियों ने किसानों की शंकाओं का भी निदान किया। उन्होंने बताया कि वर्तमान फसलों में लागत के लिए किसानों को पैसों की आवश्यकता है। ऐसी स्थिति में भारतीय स्टेट बैंक किसानों को उपलब्ध कराए गए सभी प्रधानमंत्री किसान क्रेडिट कार्ड लोन का नवीनीकरण करा रहे हैं ताकि किसान अधिक ब्याज चुकाने से बच सकें। नवीनीकरण से क्या होगा, आपको कम ब्याज पर लोन मिल जाएगा, अर्थात सात परसेंट पे मिल जाएगा। और यदि उसका नवीनीकरण नहीं हुआ या फिर आप डिफॉल्टर हो गए तो आपको बारह परसेंट ब्याज देना पड़ेगा। इसलिए स्टेट बैंक ने यह नीति अपनाई है कि यदि आपका कर्ज माफ़ नहीं भी हुआ है अभी तक तो आपका क्रेडिट कार्ड लोन नवीन किया जाएगा। ऋण माफी योजना अंतर्गत पात्र किसानों में योजना के लाभ को लेकर कई शंका बनी हुई है। ऐसे में कई किसान जानबूझकर केसीसी का नवीनीकरण करने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। किसानों की संख्या का समाधान के लिए बैंक के उपस्थित अधिकारियों द्वारा बताया गया है कि वर्तमान में फसल ऋण खाते का नवीनीकरण किए जाने पर राज्य शासन द्वारा घोषित फसल ऋण माफी योजना में कृषकों की पात्रता पर कोई विपरीत प्रभाव नहीं पड़ेगा। इस मौके पर बड़ी संख्या में क्षेत्र के किसान उपस्थित थे। मतलब यदि आपका ऋण माफ नहीं हुआ है और आप केसीसी का नवीनीकरण करा लेते हैं तब भी फसल ऋण माफी योजना का केसीसी पर दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये तो किसानों के मन में जो शंका थी केसीसी को लेकर के, उसके बारे में बैंकों के अधिकारियों ने उनका समाधान किया है। अब किसान कर्ज माफी पर मंत्री जी ने बड़ा बयान दिया है। जनवरी 2020 तक सभी किसानों का ऋण माफ हो जाएगा। मंत्री जयवर्धन सिंह हैं, यह दिग्विजय सिंह के पुत्र हैं जयवर्धन सिंह। 28 सितंबर 2019 का अपडेट है। ब्यावरा से खबर है, शुक्रवार को प्रदेश के नगरीय प्रशासन व जिले के प्रभारी मंत्री जयवर्धन सिंह ने खजूरिया में आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित किया। कार्यक्रम के बाद उन्होंने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि आगामी दिसंबर व जनवरी तक प्रदेश के सभी किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा। बहुत बड़ी बात है किसान कर्ज माफी के ऊपर।
अभी तक किसानों का कर्ज माफ नहीं हुआ है। नगरीय प्रशासन मंत्री ने यह अपडेट दिया है कि आगामी दिसंबर या जनवरी तक प्रदेश के सभी किसानों का कर्ज माफ हो जाएगा। बारिश के कारण हुए नुकसान का मुआवजा भी मिलेगा। पहले चरण के कई किसानों के पचास हजार तक का ऋण माफ हुआ है। अब जनवरी तक सभी किसानों को ऋण के बोझ से राहत मिलेगी। उन्होंने कहा कि प्रदेश की कमलनाथ सरकार किसानों के हित में कार्य कर रही है और बारिश के कारण फसलों में जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई भी मुआवजा राशि का वितरण कर दिया जाएगा। तो अच्छी बात है, अभी प्रदेश में भारी बारिश के कारण बहुत ज़्यादा फसलों को नुकसान हुआ है, जनधन की हानि हुई है और इसके लिए राज्य सरकार ने मुआवजे का ऐलान कर दिया है कि 15 अक्टूबर तक आपको मुआवजा मिल जाएगा। केंद्र सरकार को भी पत्र लिखा जा चुका है और केंद्र की टीम भी सर्वे करके जा चुकी है। अब केंद्र सरकार भी प्रदेश के किसानों को मुआवजा देगी और प्रदेश सरकार भी देगी। तो बहुत अच्छी बात है किसानों के लिए। हम इंतज़ार कर रहे थे कि कर्ज माफ़ी कब तक होगी, लेकिन यह अपडेट हम सभी को राहत देगा। तो इस प्रकार से जानकारी थी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। और अभी त्योहारों का सीज़न चल रहा है, त्योहारों के सीज़न में आप घरेलू उपयोग की वस्तुएं खरीदना चाहते हैं तो अमेजन से खरीद सकते हैं। वहाँ पे आपको सस्ते दामों पे अच्छे प्रोडक्ट वाले, अच्छे क्वालिटी वाले उत्पाद मिल जाएंगे, चाहे वो टीवी हो, मोबाइल हो, फ्रिज हो, वॉशिंग मशीन हो, इंडक्शन चूल्हा हो, इलेक्ट्रिक प्रेस हो, ज्वेलरी हो, कपड़े हो, जूते हो, कुछ भी ऑफर के साथ मिलेंगे। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए अमेजन के लिंक से आप खरीद सकते हैं। तो इस प्रकार से जानकारी थी। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को Subscribe कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।